दोस्तों ठीक मेरे ऊपर अभी आप देख पा रहे हैं गोदरेज का 1.5 ton 3 star inverter split air conditioner और मेरे हाथ में है इस एयर कंडीशनर का रिमोट कंट्रोल। और आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको इस रिमोट कंट्रोल के फंक्शन, और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद दोस्तों इस एयर कंडीशनर को आप अच्छी तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे। और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद दोस्तों आपके बहुत से डाउट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि बहुत से लोग क्या करते हैं कि दोस्तों एयर कंडीशनर इंस्टॉल तो करा लेते हैं, लेकिन टेक्नीशियन की ओर से दोस्तों इस एयर कंडीशनर के रिमोट कंट्रोल के फीचर अच्छी तरीके से नहीं समझते हैं और फिर बाद में उनको पता नहीं चलता है कि कैसे एयर कंडीशनर को इस्तेमाल करना है। लेकिन आपको बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है। आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा इस एयर कंडीशनर के रिमोट कंट्रोल के फंक्शन के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसी तरीके के वैल्यूएबल वीडियोस मैं हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम आपके लिए लेकर आता रहता हूं, जो कि आपके लिए नॉलेजेबल होते हैं और आपका नॉलेज बढ़ाते हैं। तो दोस्तों देखिए इस तरह से आपको गोदरेज की इस एयर कंडीशनर का रिमोट कंट्रोल का इंटरफेस दिखेगा। टॉप में दोस्तों यहाँ पर ब्लैक कलर की कीज दी हुई है। मिडिल में हमको सबसे पहले की जो की दी हुई है वो पावर ऑन ऑफ की दी हुई है। जैसे हम इसे प्रेस करेंगे एयर कंडीशनर रन हो जाएगा। दोस्तों क्या होता है कि जब कभी भी हम फर्स्ट टाइम एयर कंडीशनर को रन करते हैं तो एयर कंडीशनर से जो कूलिंग है वो हमें थोड़ी देर बाद मिलना शुरू होती है, क्योंकि हर एक एयर कंडीशनर का जो कंप्रेसर होता है उसके अंदर टाइम डिले की सेटिंग होती है और 3 मिनट का टाइम होता है। तो 3 मिनट बाद हो सकता है कि आपके एयर कंडीशनर से आपको कूलिंग देखने को मिले। तो ये एक नॉर्मल प्रोसेस है, इसमें आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। दोस्तों जैसे ही air conditioner proper cooling mode पर आ जाता है उसके बाद आपको ये दूसरी कीज देखने को मिलेगी, जो कि एक तरह से पावर अप एंड डाउन करने की की है। नीचे वाली की को जैसे हम प्रेस करेंगे तो पावर यानी कि जो भी टेम्परेचर है वो हम कम कर सकते हैं, और ऊपर वाली की को हम प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हम जो है वो टेम्परेचर को इंक्रीज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप टेम्परेचर को अप एंड डाउन कर सकते हैं। जस्ट यहाँ पर साइड में जो की दी हुई है वो मोड्स की दी हुई है, यानी कि जितने भी मोड्स मिलते हैं नॉर्मली आपको जो है वो मोड्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि फैन मोड हो गया या फिर ड्राई मोड हो गया, ये सारे मोड्स देखने को मिलता है। तो जैसे हम इसको प्रेस करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर फिलहाल जो आइकन हमें दिख रहा है वो ड्राई मोड का दिख रहा है, और ड्राई मोड फीचर दोस्तों जो है वो रेनी यानी कि मानसून में यूज किया जाता है। जब कभी भी रेनी सीजन में बरसात होती है तो ह्यूमिडिटी लेवल जो है आपके रूम का काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, काफ़ी नमी हो जाती है, आप काफ़ी चिपचिपापन फील करते हैं। तो उस कंडीशन में अगर आप ड्राई मोड पर एयर कंडीशनर को जो है वो 30 मिनट या 1 आवर अगर यूज़ करेंगे तो एयर कंडीशनर आपके रूम के अंदर जितना भी ह्यूमिडिटी लेवल है उसको कम करेगा और आपको एक कंफर्टेबल इन्वायरमेंट प्रोवाइड करेगा। और इस मोड को यूज़ करने के कुछ फायदे भी हैं दोस्तों। वो ये है कि जब कभी भी आप ये मोड यूज़ करते हैं तो एयर कंडीशनर के कंप्रेसर का वाटेज यानी कि कम कैपेसिटी पर कंप्रेसर वर्क करता है और फैन की स्पीड इंक्रीज हो जाती है, जिससे कि आपको अच्छी खासी पावर सेविंग भी होती है और उस मौसम में आप एक अच्छी कूलिंग का एक्सपीरियंस भी कर पाते हैं।
नेक्स्ट मोड है दोस्तों, यहाँ पर हम नेक्स्ट मोड पर जैसे शिफ्ट करेंगे तो यहाँ पर फैन मोड हो जाएगा और फैन मोड पर जब कभी भी हम एयर कंडीशनर को यूज़ करते हैं तो उस दौरान आपको कूलिंग नहीं मिलती है और ऑटोमेटिकली एयर कंडीशनर की जो फैन की स्पीड है वो इंक्रीज हो जाती है और आपको नॉर्मल एयर मिलना शुरू हो जाती है। नेक्स्ट मोड है दोस्तों, यहाँ पर हीट मोड का फीचर दिया हुआ है। जैसे दोस्तों ये एयर कंडीशनर एक नॉर्मल एयर कंडीशनर है तो इसके अंदर आपको हीट मोड का फीचर देखने को नहीं मिलता है, लेकिन गोदरेज के एयर कंडीशनर के अंदर आपको hot and cold air conditioner भी मिलता है। उनके अंदर आपको हीट मोड का फीचर भी मिलता है जो कि विंटर सीजन में यूजफुल होता है। अगर हम नेक्स्ट मोड की बात करें तो दोस्तों ये ऑटो मोड है और इसका आइकन अभी आप जो है वो रिमोट कंट्रोल के ऊपर देख सकते हैं। ऑटो मोड में एयर कंडीशनर रूम के टेम्परेचर को सेंस करते हुए जितनी डिजायर्ड कूलिंग की रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब से कूलिंग को मैनेज करेगा। और इसके नेक्स्ट मोड की बात करें तो कूल मोड है और कूल मोड पर आपको हमेशा एयर कंडीशनर को सेट करके रखना है, क्योंकि कूल मोड पर अगर आप एयर कंडीशनर को यूज करेंगे और टेम्परेचर अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, उस हिसाब से आपको कूलिंग मिलेगी। नेक्स्ट की है दोस्तों, मिडिल में आप देख पा रहे हैं 5 in 1 convertible cooling mode का जो फीचर है उसकी की दी हुई है। दोस्तों इस एयर कंडीशनर को आप अलग अलग कैपेसिटी में यूज़ कर सकते हैं, यानी कि कम कैपेसिटी में भी यूज़ कर सकते हैं 100% से, और ज़्यादा कैपेसिटी में यूज़ करके इस एयर कंडीशनर से आप ज़्यादा कूलिंग भी ले सकते हैं। अगर हम इसे प्रेस करेंगे तो C5 mode दिया हुआ है, यानी कि आप इस एयर कंडीशनर से इस मोड पर यूज़ करके इसकी जो भी एक्चुअल कैपेसिटी है, यानी कि 100% से ज़्यादा 110% कैपेसिटी में इस एयर कंडीशनर से आप कूलिंग ले सकते हैं। C4 mode को यूज़ करेंगे तो 100% कैपेसिटी होगी और C3 mode पर ये एयर कंडीशनर जो है वो 80% कैपेसिटी में रन होगा। और जैसे ही अगर आप इसे दोबारा प्रेस करेंगे तो C2 mode पर ये एयर कंडीशनर 60% कैपेसिटी में यूज़ होगा और C1 पर ये एयर कंडीशनर जो है वो 40% कैपेसिटी में यूज़ होगा। अगर आप रेनी सीजन में या फिर विंटर सीजन में एयर कंडीशनर को यूज़ कर रहे हैं तो सीधी सी बात है, अगर आप कम कैपेसिटी में यूज़ करेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, क्योंकि उस समय आपको उतनी कूलिंग की रिक्वायरमेंट होती नहीं है। वैसे वही अगर आपको ज़्यादा कूलिंग की रिक्वायरमेंट है तो आप C5 mode को जो है वो समर सीजन में यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर नीचे की ओर तो आपको 3 की देखने को मिलेगी, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे आईसेंस वाले बटन के बारे में। दोस्तों आईसेंस एक अच्छी टेक्नोलॉजी है गोदरेज के एयर कंडीशनर की। फिलहाल हमने इसे प्रेस कर दिया है। जब कभी भी आप इस बटन पर प्रेस करते हैं तो एयर कंडीशनर जहां से भी आप ये ऑपरेशन करेंगे रिमोट कंट्रोल से, तो ये सेंस करेगा कि आप कहाँ पर बैठे हुए हैं, आपकी ह्यूमन एक्टिविटी को डिटेक्ट करेगा और उस हिसाब से सबसे पहले कूलिंग उस जगह पर पहुंचाएगा जहां से ये आप ऑपरेशन कर रहे हैं। जिससे कि दोस्तों खासकर ये फीचर जो है वो उन लोगों के लिए काफ़ी काम का है जो ये चाहते हैं कि वो बाहर गर्मी से आए हैं और वो चाहते हैं कि एयर कंडीशनर जो है वो सबसे पहले कूलिंग उनकी ओर ही थ्रो करे। तो ये फीचर इस तरीके से वर्क करता है। इसके अलावा स्लीप मोड का फीचर है दोस्तों, हम जैसे हम उसे प्रेस करेंगे तो यहाँ पर एक 8 का यहाँ पर सिंबल लिखा हुआ आ जाएगा, यानी कि एक फिक्स्ड प्रोग्राम है एयर कंडीशनर का जो कि 8 घंटे के लिए फिक्स्ड होता है। इसमें क्या होता है दोस्तों कि इस मोड को आपको नाइट टाइम में यूज करना है और जब कभी भी अगर आपने सपोज यहाँ पर 24 डिग्री टेम्परेचर सेट कर दिया है, 24 डिग्री टेम्परेचर सेट करने के बाद अगर आप स्लीप मोड पर एयर कंडीशनर को रन कर देते हैं तो एयर कंडीशनर हर एक 2 घंटे में 1 डिग्री टेम्परेचर को इंक्रीज करेगा।
तो क्या होता है दोस्तों कि रात के समय जैसे जैसे हम सो जाते हैं और जैसे जैसे रात होती जाती है, जैसे कि मिडनाइट हो गई तो उस समय टेम्परेचर ओवर डाउन होता है या फिर अर्ली मॉर्निंग ओवर डाउन हो जाता है। तो स्लीप मोड में हर एक 2 घंटे में 1 degree temperature air conditioner increase करेगा, फिर 2 घंटे के बाद 1 डिग्री और करेगा और फिर 2 घंटे के बाद 1 डिग्री और करेगा। 3 अटेम्प्ट करेगा और 3 डिग्री तक मैक्सिमम टेम्परेचर जो है वो एयर कंडीशनर इंक्रीज करेगा। उससे दोस्तों होगा क्या कि आपकी नींद डिस्टर्ब नहीं होगी और आपको जितनी कूलिंग रिक्वायरमेंट है उतनी कूलिंग आपको एयर कंडीशनर से मिलती रहेगी। और एयर कंडीशनर दोस्तों मैक्सिमम टेम्परेचर पर जब कभी भी वर्क करता है तो वो लो वोल्टेज को कंज्यूम करता है और ऐसे में आप अच्छी खासी पावर सेविंग भी कर पाते हैं। नेक्स्ट बटन है दोस्तों टर्बो का। टर्बो पे जब कभी भी आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर एक आइकन बना हुआ आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि एयर कंडीशनर अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी में परफॉर्म करेगा और आपको ज़्यादा कूलिंग प्रोवाइड करेगा। खास करके ये फीचर आपको समर सीजन में जब कभी आप बाहर से आते हैं और अगर आपको ऐसा लगता है कि एयर कंडीशनर से फास्ट कूलिंग आपको मिले और आपका रूम जल्दी से ठंडा हो जाए तो उसको इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं। इससे आपको फास्ट कूलिंग मिलेगी और मैक्सिमम इस फीचर को दोस्तों आपको 20 मिनट, 30 मिनट या 40 मिनट जितनी कूलिंग की आपको रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आपको टाइमर ऑन और टाइमर ऑफ का फीचर दिया हुआ है, साथ में क्लॉक का फीचर भी दिया हुआ है। क्लॉक के फीचर की बात करें तो दोस्तों आप टाइम जो है वो अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं क्लॉक बटन को पुश करके। टाइमर ऑन की बात करें या टाइमर ऑफ की बात करें तो दोस्तों टाइमर ऑन की मतलब क्या आप चाहते हैं कि एयर कंडीशनर जो है वो पर्टिकुलर ड्यूरेशन के टाइम पर चले और उसके बाद ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाए, तो आप टाइमर को ऑन करेंगे, जैसे कि हमने यहाँ से ऑन कर दिया है। ऑन करने के बाद आप यहाँ से प्लस माइनस के बटन से टाइम सेट कर सकते हैं। देखिए जैसे अभी आप देख रहे हैं तो यहाँ पर ऑपरेशन रन हो रहा है, इस हिसाब से टाइमिंग आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन दिया हुआ है इसके जस्ट टाइमर ऑफ का, इसे आप जैसे प्रेस करेंगे तो टाइमर जो भी आप सेट करना चाह रहे हैं वो ऑफ हो जाएगा और एयर कंडीशनर अपने नॉर्मल ऑपरेशन में वर्क करना स्टार्ट कर देगा। नेक्स्ट फीचर दिया हुआ है दोस्तों हाइजीन प्लस का फीचर, और ये एक तरह का ऑटो क्लीन फीचर है और इंडोर यूनिट की कूलिंग कॉइल्स को क्लीन करने के लिए काम आता है। दोस्तों जब कभी हम लगातार एयर कंडीशनर को यूज करते हैं तो घर में हमारे जो भी डस्ट पार्टिकल्स होते हैं यानी कि धूल मिट्टी जो होती है वो एयर कंडीशनर के फिल्टर के ऊपर जमा हो जाती है। तो नॉर्मली आपको फिल्टर जो है वो 1 से 1.5 महीने के अंदर एक बार निकाल के साफ करना चाहिए, जिससे कि आपकी एयर कंडीशनर को जो ब्रीदिंग है वो इजीली हो जाए। और अगर फिल्टर गंदे ज़्यादा हो जाते हैं तो सीधी सी बात है दोस्तों उसके जस्ट नेक्स्ट जो है वो कूलिंग कॉइल्स होती हैं, कूलिंग कॉइल्स के ऊपर भी डस्ट पार्टिकल फ्रीज हो जाता है या मॉइस्चर फ्रीज हो जाता है। तो उसको क्लीन करने के लिए 1 से 1.5 महीने के अंदर आपको हाइजीन प्लस फीचर को यूज करना है। फिलहाल हम इस ऑपरेशन को रन नहीं कर रहे हैं क्योंकि अगर हम रन करेंगे तो एयर कंडीशनर अपनी नॉर्मल एक्टिविटी को बंद कर देगा और एक प्रोग्राम रन करेगा जिसमें एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन रहेगी। उस ड्यूरेशन के दौरान कोई भी ऑपरेशन वर्क नहीं करेगा एयर कंडीशनर का, और एयर कंडीशनर कूलिंग भी आपको प्रोवाइड नहीं करेगा। और दोस्तों एयर कंडीशनर कूलिंग कॉइल्स को प्रॉपर क्लीन करेगा, जिससे कि आपकी कूलिंग कॉइल्स जो है वो प्रॉपर क्लीन हो जाएगी और आपको एयर कंडीशनर से लगातार बहुत ही बढ़िया साफ हवा देखने को मिलती रहेगी। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों डिस्प्ले का। यहाँ पर जो भी टेम्परेचर विजिबल होता है डिस्प्ले के ऊपर, अगर आप चाहते हैं कि रात के समय वो ज़्यादा चुभ रहा है आपकी आंखों में तो आप चाहें तो उसे बंद भी कर सकते हैं और दोबारा प्रेस करेंगे तो वो रूम टेम्परेचर आप वापस जो है वो शो भी कर सकता है। अगला फीचर है दोस्तों स्विंग का फीचर। स्विंग का फीचर इस तरीके से काम करता है कि जो भी आपको एयर कंडीशनर के इंडोर यूनिट का ब्लोअर मिलता है उसका अगर आप रोटेट करना चाहते हैं कि हवा अप एंड डाउन आपको देखने को मिले, जैसे आप प्रेस करेंगे तो जो ब्लोअर है वो मूवमेंट करना स्टार्ट कर देगा, अप एंड डाउन आपको मूवमेंट प्रोवाइड करेगा। और अगर आप चाहते हैं कि जिस डायरेक्शन पे आप उसे जो भी वर्क कर रहा है वहीं पर फ्रीज करना चाहते हैं, वहीं पर रुक जाए, जैसे हम प्रेस करेंगे देखिए वहीं पर ये रुक गया है, तो उस हिसाब से फिर आपको ये कूलिंग प्रोवाइड करता रहेगा उसी डायरेक्शन में जहां आप चाह रहे हैं। और आप चाहते हैं कि और नीचे की ओर करें तो दोबारा अगर आप प्रेस करेंगे तो उसकी जो मूवमेंट है वो कंप्लीट हो जाने दे, या फिर जब कभी वो नीचे की ओर आए और दोबारा अगर आप उसे प्रेस कर देंगे तो उस डायरेक्शन में वो एयर कंडीशनर जो इंडोर यूनिट है वो कूलिंग को थ्रो करना शुरू कर देगा। देखिए हम दोबारा प्रेस कर रहे हैं तो जहां पर ये रुका था वहीं पर ये फ्रीज हो गया है और आपको उस डायरेक्शन में कूलिंग देना शुरू कर देगा। लास्ट बटन दिया हुआ है दोस्तों रिमोट कंट्रोल का लॉक करने का। अगर आप चाहते हैं कि इस बटन को आप प्रेस कर दें तो यहाँ पर देखिए आपको एक लॉक का बटन विजिबल हो जाएगा और आप एयर कंडीशनर के कोई भी फीचर अगर आप यूज करेंगे तो बिल्कुल भी वो काम नहीं करेंगे। तो आप इस बटन को भी यूज कर सकते हैं। अगर छोटे बच्चे अगर आपके घर में है और आप चाहते हैं कि वो रिमोट कंट्रोल में कुछ भी प्रेस करे तो ऑपरेशन रन ना हो, तो आप इस फीचर को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रही कंप्लीट डिटेल्स गोदरेज के इस एयर कंडीशनर के रिमोट कंट्रोल फंक्शंस के बारे में। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो को पूरा डिटेल में देखने के बाद आपको इस एयर कंडीशनर के रिमोट कंट्रोल के फीचर अच्छे से जरूर समझ में आए होंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो और ज़रा सा भी आपके काम आया हो, प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं आपके सवालों का रिप्लाई आपको कमेंट के माध्यम से ज़रूर दूंगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।